हालो एफ्रिवन वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल प्रिविए सब्सक्राइब का जो सीरीज चल रहा था उसी में आप सब का फिर से स्वागत है चलिए फिर से दिखते हैं कुछ सवाल यह पर्सन इंवेस्टेड वन फॉर्थ अव थे सम फ्वेट थाउजंट अट ए सब्सक्राइब का फॉर्मूला तो सबको पता है पी इंटू टी इंटू आर बाई हंड्रेड ठीक है यह डाइरेक्ट ही करना परेगा तो पहले तो बात है एक अगर वान फॉर्थ होगा तो दूसरा वाला कितना होगा थ्री फॉर्थ होगा ओके तो परसन इंवेस्टेड वन फॉर्थ अब दे साम ओफ दिस एड़ साटन तो इतना क्या हो गया यह वाला जितने में होगा वान फॉर्थ कितने में है वान फॉर्थ दिया हुआ है वान फॉर्थ अगर एक्स में है तो यह वाला एक्स प्लास फॉर्थ परसेंटेज में है यह रेट ठीक है तो यह वाला एक्स परसेंट में है यह वाला एक्स प्लास जो होगा दो साल के लिए वो है इंटरेस 4 1 2 5 ओके तो चलिए देखते हैं तो उसको क्या लिखेंगे कैसे लिखेंगे पहले तो सम है 25,000 तो 25,000 का में कोहन भी ले सकता हूँ और इधर लिख भी सकता हूँ 25,000 इंटू 1 by 4 यह 1 by 4 है क्योंकि 1 by 4 एक इंटरेस में चलेगा और दूस्ता 3 by 4 पार्ट जो है वो प्लस 4 परसेंट इंटरेस ज्यादा में चलेगा ठीके 1 by 4 इंटू T टाइम दो साल आर एकस मान लिया ओके और डिवाइड़ेड बाई 100 अगर किया तो यह वाला कितना हो जाएगा 400 हो जाएगा प्लस 25,000 इंटू 3 by 4 क्योंकि 3 by 4 पार्ट है इंटू X प्लस 4 इंटू 2 ओके यह रेट हो गया और यह यार हो गया डिवाइड़ेड बाई यह 400 हो गया 100 से गुना होके और दैट इस इक्वाल टू 4 1 2 5 clear यही है according to question जो मतलब equation बनता है मैं लिख दिया अभी इधर से मैं जो कर सकता हूँ पहला तो बात यह तोड़ा इसको घटा सकते है तो इसमें से common जो आ जाएगा वो है 250 into 2 500 इधर से यह दो भी कार्ट देते है तो इधर आ जाएगा 125 similarly इधर भी हो जाएगा तो इधर से हो जाएगा 125 ultimately तुम 125 common ले सकते हो 125 अगर common ले लिया तो इधर आ जाएगा बस x plus इधर आ जाएगा 3 into x plus 4 that is equal to 4125 तो इतना तक तो शायद सबको समझ में आ गया होगा अभी बस इसको solve करना है 125 से इसको अगर direct करोगे तो 375, 375 के बाद फिर से 375 आएगा ओके 375 और फिर से 375 तो 33 हो जाएगा 125 से अगर करोगे तो तो x plus 3x plus 12 is equal to 33 ओके 33 हो गया तो 4x equal to हो जाएगा इसके साथ अगर 33 minus 12 कितना हो जाएगा 21 और x equal to 5.25 percentage तो x की सको माना था इसको 5.25 माना था तो x plus 4 कितना हो जाएगा 9.25 percent ओके तो option number 1 correct answer है सही है next question कुछ ऐसा है इसका value निकलना है closest to value निकलना है एक तो एक कर सकते हैं कि आपका approximate लगा सकते हैं कि 28 या ऐसा कुछ कर सकते हैं तो उसमें से थोड़ा गलत होने का chance है कि 6.1 और 6.5 काफी पास पास है value ठीके तो इससे जादे हम लोग क्या करेंगे square root निकलने का कोशिश करेंगे इसको square root निकलना कैसे होता है तो पहले ये वाला तो हम direct इधर तो रहा question लिख लेते हैं 28 plus 10 root 3 minus 7 minus 4 root 3 तो ये कैसे करते हैं थोड़ा एक बार हम देख लेंगे ये वाला जो पार्ट होता है जो combination of rational number और irrational number ये जो पार्ट होता है जो irrational और rational से मिला हुआ होता है वो 2AB मानके चलते हैं इसको इसको अगर 2AB मानके चलते है तो 10 root 3 is equal to 2AB करेंगे तो 2 से cancel out 5 root 3 is equal to AB तो A अगर 5 हुआ और B अगर root 3 हुआ तो इससे देखो इसका square कितना होता है 25 root 3 का square कितना होता है 3 25 plus 3 कितना हुआ 28 तो ये देखो satisfy हो गया तो ये total जो इसको हम ऐसे लिख सकते है 5 plus root 3 का whole square और उसके बाद ये हो गया root समझे आया similarly इसको अगर 2AB मान लिया तो 2AB is equal to 4 root 3 किया तो 2 से 2 cancel out तो AB is equal to 2 root 3 तो A हो गया 2 और B हो गया root 3 और 2 का square कितना हुआ 4 और इसका square 3 4 plus 3 7 satisfy और अगर middle में minus 9 है minus 2 A भी है तो इसमें कोई भी एक number minus होगा तो इसमें हम ऐसे लिख सकते है कि 2 minus root 3 का whole square ओके समझ में आ गया होगा ठीके तो इसको हम भी root हटा सकते है 5 plus root 3 minus 2 plus root 3 यह minus के चलते है यह ऐसा हो जाएगा तो यह हो गया 3 5 minus 2 3 plus root 3 root 3 into 2 क्योंकि 2 root 3 है ठीके अभी root 3 का approximate value हम लोग को पता है यह वाला इसका approximate value कितना है 1.73 something ओके तो 1.73 into 2 कितना हो जाएगा almost 3.5 हो जाएगा तो 3 plus 3.5 is equal to 6.5 इसका सही जबाब question number 4 will be the option number 4 will be the right answer ओके तो इसको क्या करना है बस यह जो combine part है combine जो part है उसी को लेके जो rational और irrational number का mixing है उसी को 2AB करना है क्योंकि irrational number का आप square अगर करोगे तो वो तो rational बन जाएगा तो इसी लिए हम ऐसे करेंगे तो इसी को करेंगे तो 2AB उससे adjust होके हम लोग का answer आ जाएगा next question है ABC started a business तो मैं थोड़ा लिख लेता हूँ ABC तीनों बंदे है जो एक business start किया twice the investment of A is equal to twice the investment of B तो यह अगर 3 हुआ यह 2 हुआ and also equal to 4 times the investment of C तो इसके नीचे हम 4 लिख दिये okay मतलब अब A के नीचे 3 B के नीचे 2 और C के नीचे 4 तो इनका ऐसा कुछ relation है 3A is equal to 2B is equal to 4C तो 3A is equal to 2B is equal to 4C तो इसमें क्या हो जाता है reverse हो जाता है क्योंकि देखो 1 by 3 अब जब share बातने वाला होगा तो यह 1 by 2 यह 1 by 4 हो जाएगा तो इसमें से 3, 2 और 4 का LCM कितना होता है 12 तो इधर हो जाएगा 4 इधर हो जाएगा 6 और इधर हो जाएगा 3 अब यह 3 unit is equal to कितना दिया होआ है 4863 3A unit अगर is equal to 4863 तो 1 unit is equal to कितना हो जाएगा 1621 और 161 into 4 1621 तो option number इसमें आ जाएगा option number 4 6484 will be the right answer अब देखो यह वाला एक trigonometry वाला question है यह देखने में तो बहुत ही ज्यादा मतलब difficult डग रहा है पावर टूदी पर 6 है लेकिन इस तरह का math में हम थोड़ा चेक करेंगे theta का value 90 degree और 0 degree से तो देखो इधर हम अगर 0 degree बैठाएगे तो यह 1 हो जाएगा यह भी 1 ह जाएगा और यह 0 हो जाएगा तो हम बैठा सकते हैं क्योंकि denominator part क्या हो रहा है denominator part 0 नहीं हो रहा है कि अगर 0 हो जाता है तो वह undefined हो जाता है तो हम denominator part 0 नहीं बैठा सकते मतलब नहीं बना सकते तो इधर 0 बैठाने से इसका नहीं हो रहा है 0 मतलब theta का value 0 बैठाने से confuse मत हो जाओ, theta का value अगर 0 degree इधर बैठा है, तो ये denominator part 0 नहीं हो रहा है, not equal to 0 हो रहा है, denominator part, ठीके, denominator part not equal to 0 हो रहा है, तो हम इधर theta का value 0 बैठा सकते है, तो theta का value डाइरेक अगर 0 बैठा देंगे, तो इधर देखो, ये वाला, ये वाला कितना हो जाएगा, इधर ही direct कर रहा है ठीके ये वाला कितना हो जाएगा काटके ये 0 हो जाएगा ये 1 हो जाएगा ये 0 हो जाएगा इसका value ये वाला value 1 हो जाएगा तो उपर से कितना हो जाएगा 2 into 1 minus 3 into 1 और नीचे कितना हो जाएगा इसका 1 हो जाएगा इसका 0 हो जाएगा और इसका minus 2 हो जाएगा तो ये उपर minus 1 और नीचे भी माइनस 1 होके हो जाएगा आंसर 1 ओप्षन नमबर 1 उल्विदा तो ये कंडिशन क्या देखना है ऐसे अगर numerator, denominator ऐसे अगर रहे तो numerator पार्ट तो 0 हो सकता है ठीके लेकिन denominator पार्ट नहीं 0 बनना चाहिए क्योंकि denominator पार्ट अगर 0 बन जाए तो 1 by 0 कितना हो जाता है undefined हो जाता है ठीके तो ये नहीं बैठा सकते तो इधार हम देख लिए satisfy कर रहा है 0 नहीं हो रहा है not equal to 0 इधार लिख दिये denominator not equal to 0 तो हम ये वाला apply कर सकते है ओके चलो बढ़ते है नेक्स कोशिन की दरब नेक्स कोशिन काया इफ इन triangle PQR कोई भी माम लिया triangle है PQR एक triangle है ये P है 120 degree ठीके P is perpendicular to QR P is कोई भी point है इधर P is ये perpendicular है and PQ plus QS is equal to SR PQ plus QS is equal to SR तो ये मानलो इसको कोई भी एक value मानलो इसको मानलो X इसको मानलो Y ठीके तो ये वाला जो SR जो है ये वाला जो part है ये कितना हो गया X plus Y सही है इतना तक सही है then the measure of angle Q तो ये वाला angle तुमको निकालना है तो पहले तो इसमें कोई भी theorem वगरा तो नहीं लगएगा cos theta का जो theorem है वो cos A is equal to B square plus C square minus A square by वो जो 2BC वो भी नहीं लगएगा इधर तो इसमें क्या करना होगा इसमें construction करना होगा ये ही आपको एक बचा सकता है ठीक है तो इतना तो है Y तो इतना भी अगर Y है तो इसको हम क्या बना सकते इसको मान लिया ये P, Q, R, S हो गया ये मान लो T हो गया तो ये triangle को मैं नीचे ले लेता हूँ अभी ये वाला triangle थोड़ा देखें कि फिर उसमें जाएंगे इसमें क्या होगा ये Y हो गया और ये X तो ये जो बचा था ये जो बचा हुआ था ये P, Q, S, T और R में ये टोटल अगर X प्लास Y था S, R अगर X प्लास Y था तो ये अगर Y हो गया तो ये X हो गया और ये एक बात देखो ये और ये ये आईसोसिलेस ट्राइंगल बनेगा की नहीं बनेगा परपेंडिकुलर है बाइसेक्ट कर रहा है तो ये वाला भी X बनेगा तो ये एक आईसोसिलेस ट्राइंगल है और ये भी एक आईसोसिलेस ट्राइंगल है तो यह थीटा है यह भी थीटा है तो यह क्या होगा? तो थीटा होगा यह वाला क्योंकि एक्स्टेडियर अंगेल is equal to sum of the two opposite अंगेल यह थीओरम बनता है ठीक है यह तो थीटा है यह अगर 2 थीटा होगा तो यह भी 2 थीटा होगा? सही है यह नहीं तो यह वाला अंगेल अगर थीटा है यह थीटा है तो यह वाला कितना होगा? यह वाला 120 डिग्री माइनस थीटा क्योंकि टोटल वह अंगेल जो दिया हुए 120 डिग्री दिया हुए यह 120 डिग्री माइनस थीटा है तो अभी यह वाला ट्रैंगेल अगर हम दे देखेंगे तो ये हो गया 120 degree minus theta plus 2 theta plus 2 theta is equal to 4 theta is equal to 180 degree ये 120 degree minus theta, ये 2 theta, ये 2 theta, total ये लिक दिया services, 2 theta 5 theta, 4 theta directly लिका तो ये is equal to 180 degree तो इधर से कितना बन के आ जाएगा 3 theta is equal to इसके इधर लेके जाएगे 60 degree, theta is equal to 20 degree, then 2 theta will be क्यों कितना है 40 degree सही यह गलत बोलो option number 1 हो जाएगा सही answer, ठीक है समझ में आगे, चलो देखते next question तो next यह question है trigonometrica तो यह trigonometric question solve करने से पहले में आप लोगो थोड़ा एक आप लोग, बहुत लोग ऐसे है कि यह ढूंटते रहते हैं यह कहा से मिलेगा, कहा से question उठाता है, कुछ पता नहीं चलता है तो उन लोग के लिए एक surprise भी हो सकता है और कुछ लोग को पता भी हो सकता है तो मैं एक चीज दिखा देता हूँ यह NCIT का book है यह वाला question थोड़ा गोर से देखो sin theta minus cos theta plus 1 divided by sin theta plus cos theta minus 1 is equal to 1 by sec theta minus 10 theta इसी को उल्टा करके दे दिया है यह वाला question में और एक दूसरा question में भी दिखाऊंगा कि कैसे directly थोड़ा change करके NCIT से यह लोग question डाल रहे तो आप लोग अगर चाते हैं तो मैं तो यह direct proof दिखाए दिया मैं सोचा कि दिखाऊंगा आप लोग को ताकि यह वाला NCIT बूक है यह तो सबको शायद इसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ठीक है तो देख लिए होंगे तो मैं किस तरह का जो expression होते हैं उसका direct जो form होता है वो मैं दिखाऊ दूँगा यह दोनों टाइप का ही उसमें दिया हुआ है यह वाला भी दिया हुआ है जो इसमें है साइन थिटा प्लास कोस थिटा माइनस वन का भी दिया हुआ है और कोस थिटा प्लास साइन थिटा माइनस वन और कोस थिटा माइनस साइन थिटा प्लास वन हम दोनों का ही दिया हुआ है ठीक है तो इसका क्या answer थोड़े डीफर करता है वो हम उधर से देख सकते हैं ऐसे तो डाइरेक्ट अगर इसको करेंगे यह अगर यात कर सकते हो ठीक है तो बहुत ही बरिया है क्योंकि यह expression direct already developed है तो इसके चलते यह वाला जो direct था इसको हम directly लिख सकते है sec theta minus 10 theta ठीके इसको directly लिख सकते है sec theta minus 10 theta into इसको 10 squared theta मैं फिर भी थोड़ा करो इसके एक मिनिट भी टाइम लेंगा दिखोगे answer करोगे cosec square theta minus 1 कितना होता है cot square theta क्योंकि 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta तो into cot square theta तो direct में 1 by 10 square theta लिख देता हूँ तो यह यह automatically cut जाएगा और यह नीचे आ जाएगा cosec theta minus 10 theta sorry sec theta minus 10 theta तो यह दो cancel होके आ जाएगा answer 1 option number 2 will be the right answer ठीके तो मैं 2-4 expression आप लोगों के मैं दिखा देता हूँ यह वाला थोड़ा screenshot लेलो या फिर याद भी कर सकते हो यह वाला लिख भी सकते हो थोड़ा देखलो इसको इसमें देखो sin theta minus cos theta plus 1 is equal to by sin theta plus cos theta minus 1 is equal to sec theta plus 10 theta और उसी को अगर उल्टा कर दोगे तो हो जाएगा sec theta minus 10 theta क्योंकि देखो मैं थोड़ा एक चीज़ दिखा देता हूँ यह total expression को अगर आप a मानते हो और यह total expression को आप b मानते हो ठीके तो a by b is equal to अगर sec theta plus 10 theta है तो b by a कितना हो जाएगा यह b है यह a है इसमें क्या है यह वाला यह b है और यह क्या है a है तो b by a sec theta plus 10 theta का inverse होगा की नहीं होगा एक याद करोगो दूदूच्रा याद हो जाएगा क्योंकि देखो क्योंकि मैं इधर एक दिखा देता हूँ sec theta plus 10 theta into sec theta minus 10 theta is equal to 1 अगर होता है तो इसमें देखो sec theta plus 10 theta is equal to 1 by sec theta minus 10 theta ओके तो यह a by b is equal to अगर sec theta plus 10 theta है तो b by a क्या हो जाएगा 1 by sec theta plus 10 theta तो यह अगर 1 by sec theta plus 10 theta होगा तो वो क्या हो जाएगा sec theta minus 10 theta तो इस तरह से आप यह याद कर सकते है क्यूंकि sec square theta minus 10 square theta is equal to 1 और 1 plus और लिद देता हूँ 1 plus 10 square theta is equal to sec square theta तो इसमें से ऐसा बन सकता है similarly यह वाला देखो यह pattern लगबक से में सिर्फ इधर sign positive था इधर cos positive है तो यह बन जाता है cos theta plus cot theta similarly इसको अगर हम a मान लेते है और इसको अगर हम b मान लेते है तो similarly वो जो एक formula है cos square theta minus cot square theta is equal to 1 से इसका reverse हम याद कर सकते है और यह बहुत बार ऐसा question direct SST ने पूछा है तो हम लोग solve करने लग जाते है कभी कभी value putting से नहीं भी हो सकता है नहीं भी हो पाता है कभी कभी तो मैं थोड़ा suggest करूंगा तो इसको आप मतलब समझ के याद कर सकते है तो आपको फायदा मन होगा देखिए उस question में एक minute भी time नहीं लगा तो इतना बड़ा question देखे ही लोग घबड़ा जाते है तो उसमें आपको 30 second या उसमें भी नहीं देखो और टिक करो और आगे बरो तो यह बहुत ही फायदा मन होने बाला है तो यह आप देख सकते है ओके चलिए यह जो next question है यह pyramid का question है जिसका base है equilateral triangle ट्राइंगल है तो इन तरह कर तो मैं थोड़ा यह picture ड्रॉ करने की कोशिश करूँगा तो ऐसा टाइप का कुछ होगा तो इसमें यह height होता है और यह वाला जो इस side में पड़ता है यह slant height होता है इसको मैं लिद देता हूँ height actually यह pyramid में न क्या है यह pyramid समझना थोड़ा जरूरी है क्योंकि वो तुम formula याद कर लोगे तो हड़ समय नहीं उपाएगा उसको 3D visualization का थोड़ा जरूरी होता है तो यह हो गया यह slant height हो गया यह height हो गया तो आपको निकालना है यह height और एक बात जो दिया हुआ if the area of one of its lateral face यह वाला जो lateral face है कोई भी है क्योंकि equilateral triangle है तो सबका same ही होगा उसका area दिया हुआ है 30 cm square और विज़े base triangle है यह base triangle है ठीके इसका area दिया हुआ है 16 root 3 तो 16 root 3 अगर होता है root 3 by 4 a square is equal to 16 root 3 होता है root 3 root 3 cancel out a is equal to हो जाएगा 8 तो यह वाला side सब 8 हो जाएगा मतलब यह 8 यह 8 और यह वाला भी 8 ओके तो यह 8 हो गया ओके इतना तक समझ में आ गया अब देखो यह वाला जो triangle है इसका base है 8 height तुमको नहीं पता है area दिया हुआ है 30 तो half into base into height is equal to 30 करोगे यह base के जगा 8 बैठा दोगे ठीक है तो इधर से तुम h निकाल सकते हो की नहीं निकाल सकते हो तो इधर से तुम यह 60 h is equal to 60 by 8 that is equal to 15 by 2 4 से यह divide हो जाएगा 15 by 2 तो यह जो slant height जो मैं लिखा हूँ यह वाला is equal to हो जाएगा 15 by 2 इतना तो समझ में आ गया अभी देखो यह वाला अगर 15 by 2 हो गया तो अभी बहुत easy हो जाएगा यह वाला 15 by 2 है और अब इसको जोड दो तो यह फिर से एक triangle बनेगा बनेगा की नहीं बनेगा यह फिर से एक triangle बन जाएगा जिसका इसको आपको निकालना है यह वाला देखो इसको आपको निकालना है यह दिया हुआ है और यह आप पता कर सकते है ठीक है क्योंकि यह middle point से यह कितना हो जाएगा यह होता है इधर देखो अभी फिर से में एक draw कर देता हूँ इधर यह वाला देखो यह जो triangle है यह middle point से यह कितना होता है 1 by 3 होता है और यह 2 by 3 मिंस 2 is to 1 का ratio होता है ओके तो 2 is to 1 का ratio होता है तो यह वाला height कितना होता है रूट 3 by 2 है तो यह अगर 8 है तो रूट 3 by 2 into 8 तो यह हो जाएगा 4 root 3 divided by 3 तो 4 root 3 by 3 हो जाएगा तो ये वाला जो side है ये हो जाएगा 4 root 3 by 3 तो ये पता है ये पता है आपको ये निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे चलो देखते हैं पाइथागोरास से निकालेंगे तो height square plus base square is equal to hypotenuse square तो height आपको नहीं पता है ये blank छोड़ देते हैं base आपका कितना है 4 root 3 by 3 मिन्स इसका अगर square कर दोगे तो आ जाएगा 48 by 9 is equal to hypotenuse square कितना हो जाएगा 225 by 4 15 का square और 2 का square तो ये हो जाएगा height square तो इधर से हम ये height is equal to कर सकते है 225 by 4 माइनस 48 by 9 का मतलब इसको हम अगर cancellation करे तो ये 3 से 16 by 3 हो सकता है और इसका हो जाएगा root तो इसमें हम करेंगे कुछ ऐसा ये हो जाएगा 12 तो इसमें हो जाएगा 3 into 2 to 5 6, 7, 5 माइनस ये हो जाएगा 64 तो answer चलके आजाएगा this तो कुछ ऐसा option है की नहीं है हाँ है option number 1 हो जाएगा सही उत्तर समझ में आया ये थोड़ा visualize करना परेगा ये figure को figure को visualize कर सकते कौन सा slant height है कौन सा normal height है तो आप आसानी से कर सकते हैं ओके चलिए next question अब ये वाला question में देखो ये भी 3D का question है लेकिन sphere और hemisphere के sphere of maximum volume is cut out from a solid hemisphere what is the ratio of the volume of the sphere to that of the remaining solid ओके तो ये देखो थोड़ा में figure draw करके दिखा देता हूँ ओके ये अगर hemisphere होता है ये मान लो hemisphere है ये radius तो इसका एक radius वाला draw कर लेते हैं तो इन में से maximum volume का एक solid sphere निकलना है ठीक है मान लो ये वाला totally solid है maximum volume का जो निकलेगा कुछ ऐसा निकलेगा तो ये वाला अगर r है तो ये total sphere का diameter भी r होगा तो ये sphere के लिए radius कितना हो जाएगा r by 2 और इसके लिए कितना होगा r कितना तक समझ में आ गया अब ratio निकलना है what is the ratio of the volume of the sphere to that of the remaining solid तो पहले तो volume of the sphere volume of the sphere का formula कितना होता है 4 by 3 pi r r इधर क्या है r by 2 r by 2 का cube clear अभी to the sphere that of the remaining solid remaining solid ये sphere का volume कितना है 2 by 3 pi r cube minus ये वाला तो remaining ये वाला अगर निकलना होगे solid से तो ये वाला जो बच जाएगा इसका volume कितना होगा minus करना परेगा 4 by 3 pi r by 2 cube इसको अगर solve करोगे तो आपका ratio आएगा चलो देखते पहले तो ये वाला उपर वाला थोला लिख लेते तो 4 by 3 pi r cube into 1 by 8 divided by 2 by 3 pi r cube minus 4 by 3 pi r cube into 1 by 8 तो इसको अभी इसको कट करेंगे तो आजाएगा pi r cube by 6 pi r cube by 6 divided by इधर से भी ये वाला भी हो जाएगा ऐसा कुछ pi r cube by 6 तो pi r cube इधर अलग से लिख लो तो ये 2 by 3 minus 1 by 6 तो ये pi r cube pi r cube cancel हो जाएगा सही है pi r cube cancel हो जाएगा तो ये 1 by 6 divided by 2 by 3 minus 1 by 6 कितना होता है 6, 3, 2 इसका 6 हो जाएगा ये 4 minus 1, 3 by 1 by 2 तो ये 1 by 6 by 1 by 2 इसका रेशियो हो जाएगा कुछ ऐसा 2 is to 6 that is equal to 1 is to 3 will be the answer तो इसका option number 4 इसका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोस्चन फिर ट्रिकोनोमेट्री का है कुछ ऐसा है 2 cos square theta plus sin theta is equal to 3 तो लिख लेता है इसको 2 cos square theta plus 3 sin theta is equal to 3 वार ये condition दिया हुए then what is the value of sin square 2 theta plus cos square theta plus tan square theta ये एक expression दिया हुआ इसका value आपको बताना है तो ये वाला जो equation दिया हुआ इन में से हम लोग कोशिश करेंगे इन में से हम कोशिश करेंगे कि theta का value निकल जाए ठीके तो ऐसे तो हम value putting से trial and error method से कर सकते क्योंकि 0 से तो ये satisfy होने वाला नहीं है क्योंकि cos theta के अगर इधर 0 बैठा दोगे तो ये 2 होगा 3 के अधर 0 तो 2 is equal to 3 ऐसा नहीं होगा तो ये 36 ऐसा कुछ होगा तो फिर हम देख लेंगे तो इसको क्या गरते थोड़ा solve कर लेते ये mind calculation of कर सकते 1-sin theta होगा और ये cos square theta का मतलब क्या है 1-sin square theta 3 into 1-sin theta तो इधर से 1 sin theta 1-sin theta का cancel out हो जाएगा तो ये ultimately बन जाएगा 1 plus sin theta is equal to 3 by 2 हाई या ना तब sin theta हो जाएगा 3 by 2 minus 1 is equal to 1 by 2 then theta will be equal to 30 degree सही है या ना क्यूंकि हम तो quadrant वाला factor इसमें नहीं आएगा क्यूंकि इधर डिया हुआ ये 0 degree से 90 degree के अंदर ही होगा तो ये theta 30 degree होगा इतना तो confirm है अभी देखो ये वाला जो है ये वाला जो है इसमें हम बैठाएंगे डाइरेक्ट बैठाएंगे और answer आएगा कोई दिक्कत की बात नहीं है तो sin square 2 theta के लिए हम direct 2 धर से बैठाते है sin square 2 theta के लिए ये 30 होगा तो वो 60 होगा sin square 60 का value कितना है तो root 3 by 4 root 3 by 2 root 3 by 2 का square कितना होता है 3 by 4 directly clear cos square theta का कितना होगा 1 by 4 1 by 2 होता है इसका square 30 degree ओके इधर तो नहीं होगा 30 degree तो ये भी हो जाएगा 3 by 4 ठीके क्योंकि cos 30 का value होता है root 3 by 2 10 square 2 theta ये plus 10 square 60 degree का 2 theta मतलब 60 degree हो जाएगा 1060 का value कितना होता है root 3 तो square हो जाएगा 3 cos square 2 theta अब देखो sin square 2 theta का उल्टा ही होगा न ये हो गया 4 by 3 सही है अब जोड़ दो हो गया ये 12 ये कितना हो जाएगा ये 9 हो जाएगा ये भी 9 हो जाएगा ये हो जाएगा 12 into 3 कितना हो जाएगा 36 plus 3 4 16 तो इसमें से बनके आजाएगा 18 plus 18 plus 36 कितना हो गया 18 plus 36 54 plus 16 70 by 12 70 by 12 मतलब 35 by sorry 35 by 6 this one after cancelling by 2 this will be 35 by 6 option number 1 अब ये वाला question देखो A is as efficient as B and C together working together working together A and B can complete a work in 36 days तो मैं कुछ ऐसा लिखूंगा A और इधर B plus C ओके और जो दिया हुआ है और A plus B का 36 और सिर्फ C का दिया हुआ है 60 ओके complete it in 60 days A and C together for 10 days ये बाद में पहले तो A, B, C का हमको ratio निकालना है उसके बाद क्या है नहीं है वो बाद में हम देखेंगे अब इसमें एक बात देखो A plus B जो 36 दिन में करता है तो इधर हम ऐसा लिखेंगे A plus B और इधर C ये 36 और ये 60 सेम हुआ की नहीं हुआ ये जो 2 मिलके 36 दिन में करेगा ये ही C अकेला ही तो 60 दिन में करेगा ना तो इसको हम equalize कर सकते है तो इसका अगर ratio करेंगे तो ये हो जाएगा कितना 6 से अगर cancel करेंगे तो ये 6 हो जाएगा ये 10 हो जाएगा ये हो जाएगा 2 से ये 3 ये 5 ये क्या होगा time का ये time का रेशियो हुआ की ने हुआ time का रेशियो हुआ अब efficiency E for efficiency का रेशियो क्या हो जाएगा opposite हो जाएगा 5 is to 3 अब देखो मजा पहले दिया हुआ है A का efficiency किसके किसके equal है B प्लस C का equal है तो C तो अल्रेडी 3 निकल के आ गया ओके तब इसमें 4 प्लस 1 ये A का है ये B का है और ये C का efficiency है 3 तो देखो 3 प्लस 1 4 efficiency एक एशाद satisfy कर रहा है की नहीं कर रहा है कर रहा है की नहीं कर रहा है कर तो रहा है ना अब देखो अब इसी को डाल देंगे efficiency में A, B, C A, B, C अगर हो गया यह A हो गिया Efficiency 4 B का 1 C का 3 यह हो गिया Efficiency तो Time कितना हो जाएगा Time हो जाता इसका Ultra मतलग यह हो जाएगा 1 by 4 यह हो जाएगा 1 यह हो जाएगा 1 by 3 तो Ratio कितना हो जाएगा LCM 12 तो यह हो जाएगा 3 यह हो जाएगा 12 और यह हो जाएगा 4 तो ये 4 के लिए जो दिया हुआ है वो 60 days दिया हुआ है तो 3 के लिए कितना होगा 4 के लिए 60 days दिया हुआ है तो 3 के लिए होगा 45 days और 12 के लिए कितना होगा 180 days तो हम सब निकाल लिए तो इधर से सब निकल गया तो ये ratio तो निकल गया अब देखो बोला है A and C together work for 10 days B alone will complete the remaining work अब 10 days के लिए क्या हो जाएगा 10 by 45 plus 10 by 60 यह A के लिए यह किसके लिए यह हो जाएगा C के लिए तो इन दोनों का क्या है इन दोनों के LCM कितना होगा 180 होता है तो इधर से यह आ जाएगा 4 यह 40 और यह जाएगा 3 यह 30 तो यह आ जाएगा 70 by 180 पार्ट क्या हो गया 70 by 180 पार्ट काम हो आए बाकी कितना है 110 by 180 अब B को लगता ही है टोटाल 180 days तो पार्ट बाकी है 110 पार्ट तो कितना दिन लगेगा 110 days लगेगा समझ में आया कि नहीं आए ओके चलो फिर से मैं NCIT का बोक लेके आ गया क्योंकि जो next question है उसके साथ NCIT का बहुत ही ज्यादा संबंध है तो यह वाला देखो 5 का दो जो है cos A by 1 plus sin A plus 1 plus sin A by cos A is equal to 2 sec A है तो मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ इसको copy में लिक लेने के लिए उसके बाद देखो कैसे relate हो जाता है ओके चलो ठीके तो यह वाला आम लोग देखे NCIT से यही पर यह cos है इसलिए sec theta बन के आता है मतलब cos A है अगर तो sec A है यही अगर sin होता है तो यह cosak बन के आता है ओके यह relation थोड़ा समझ लो तो यह sin theta by 1 plus cos theta plus 1 plus cos theta by sin theta हो जाएगा 2 cos theta ऐसे तो यह करी लोगे solve करते रहना तो मैं मुझे लगा यह वाला आप लोग को बताना चाहिए तो मैं बोला तो उसके बाद आप की मर्जी ठीके 2 cos theta is equal to कितना हो गया 4 root 3 तो 2 2 cancel out तो cos theta is equal to हो गया 2 by root 3 तो इसका मतलब theta is equal to कितना theta is equal to हो गया 60 degree सही है यह गलत theta अगर 60 degree हो गया तो इसमें हम लोग को निकालने के बोला है 10 theta plus 6 theta 10 theta के लिए कितना है तो यह 1 by क्यूंकि यह inverse है 10 theta के लिए यह root 3 है और 6 theta के लिए क्या है 6 theta के लिए यह हो जाएगा 660 का value 2 तो इसको अगर rationalize करेंगे तो हो जाएगा 2 minus root 3 okay or not तो यह हो गया option number 4 इसका answer तो यह trigonometry का यह छोटा relation अगर practice में रखोगे यह NCIT में direct दिया हुआ यह तो अगर थोड़ा practice में रखोगे तो आसानी से आप यह बहुत easy से कर सकते हो time consume नहीं होगा बहुत कम समय में हो जाएगा इसी के चलते ही मैं यह सब relation आपको दिखा रहा हूँ ओके चलो देखते हैं यह next question यह ऐसा question देखके एकदम मत घबराना क्यूंकि देखो यह दो तरीका है एक तो आप कोई भी ABC एक 0 बैठा सकते हो ठीके क्यूंकि एक similarity pattern में चल रहा है और दूसरा एक बात यह option देखके भी आपका होगा बहुत लोग शायद option देखके ही इसको टिक किया होगा देखो option देख लेते हैं ठीके B, B, C तो एक term तो आएगा ऐसा B square C तो इधर से देखो B square C एक term बन रहा है तो इसका probability है answer होने का A, B, C इधर कही पर भी एक भी term नहीं है जो ABC बनेगा ठीके तो यह तो cancel इसमें भी है A, B, C या पर एक भी term नहीं है जो बनेगा ABC तो यह भी cancel इसमें भी देखो एक term नहीं है ऐसा बनेगा ABC तो answer हो गया कुछ नहीं करना है अब अगर करना है तो इधर तुमें एक काम कर सकते हो A is equal to zero put कर सकते हो तो यह वाला A अगर zero put करोगे तो यह वाला जीरो हो जाएगा यह वाला भी zero हो जाएगा तो ultimately क्या हो जाएगा B square C माइनास B C square OK तो अब इसमें भी देखो रीचेक करना चाहते हो तो यह वाला अगर zero put करोगे तो यह कर जाएगा तो इसमें से B होगा फिर और इसमें से B minus C और इसमें से ये 0 हो जाएगा तो ये हो जाएगा C तो BC into B minus C भी हो जाएगा B square C minus BC square तो ये वाला maths ऐसे कर सकते हो और ये genuine तरीका है आप ये apply कर सकते हो अगर खुज भी नहीं करना चाते हो तो just देखके तुम tick करके निकल सकते हो क्योंकि इसमें कोई vitamin ABC नहीं है और option भी थोड़ा ऐसे ही दिखे रखाए कि ABC है ठीके तो ये ऐसे आड़ाम से eliminate कर सकते हो चलो next ये वाला question देखते है इसमें क्या है इसमें आप पहले ये वाला part ये वाला part तो आसानी से हो जाएगा ठीके मैं ये वाला part थोड़ा इसको थोड़ा बताऊंगा इसमें क्या है एक चीज़ देखो 2 into root 5 into root 2 divided by root 5 plus root 2 minus root of 5 plus 2 है है या नहीं है ठीके तो हम ये वाला का standard result निकलने के कोशिश करेंगे standard result अगर निकलना चाहते हो मैं अभी देखो exam में तो ऐसा नहीं करोगे standard result निकलने जाओ कि ऐसा कुछ लेकिन इसका standard result निकलता है आप अगर practice में रहो तो ये समझ सकते हो बाकी तो normal rationalization कर सकते हो ठीके तो इसमें देखो एक बात तो इसको अगर rationalization करोगे ये standard result निकलना चाहते हो to root of a root of b divided by root a plus root b minus root of a plus b into root of a plus root of b plus root of a plus b और नीचे भी सम यही से multiply करोगे तो ये आजाएगा root of a into root b into ये वाला जो है root a plus root b plus root of a plus b divided by इसका square हो जाएगा इसका square है इसका square तो ये a plus b plus two root a b minus a minus b इसका square तो ये a a cancel, b b cancel और two root a b इसके साथ total cancel तो ये वाला ultimately बचता है तो ये वाला solve करके तुम directly इधर लिख सकते हो root 5 plus root 2 plus root 7 ओके तो ये ही दिखाने के लिए मैं वे वाला किया तो ऐसा अगर format रहते हो तो डाएगे डाएग से लिख सकते हो तो minus इसका तो करी सकते हो root 5 का square होगा root 5 का square होगा 5 minus 2 तो इसमें नीचे वाला तो उठी जाएगा तो उपर आ जाएगा root 5 और minus के साथ ये हो जाएगा plus root 5 plus 2 और ये 7 minus 4 का 3 से cancel out हो जाएगा तो ये हो जाएगा root 7 minus 2 तो ये उपर plus होगा तो ये minus हो जाएगा तो ये 2, 2 cancel root 7, root 7 cancel root 5, root 5 cancel तो बच गया root 2 ये हो जाएगा answer option number 1 will be the correct answer अगे अगे अगर आप exam में तो ऐसे relation निकलने नहीं जाएगा मैं अभी दिखाया कि ऐसा relation ही होता है तो देखके घबराना मत कि ऐसे कैसे हो जाएगा ऐसा मत कीजिएगा ये आराम से solve कीजिएगा आसानी से होगा कोई दिक्कत नहीं ठीक है चलो चलिए देखते है लास्ट कोशन आज के लिए तो ये है राइट प्रिजम का एक कोशन राइट प्रिजम हैस हाइट 18 सेंटिमेटर और इस बेस इसे ट्राइंगल तो ये कोई भी मानलो ट्राइंगल है जिसका दिया हुआ है पाच आठ और बारा पाच 8 and 12 and what is the lateral surface area तो प्रिजम का जो formula होता है curved surface area का मतलब lateral surface area और curved surface area same होता है वो होता है perimeter perimeter into height तो ये कितना हो जाएगा perimeter 25 height कितना दिया हुआ है 18 तो is equal to 450 ये बहुत easy question था मैं इसलिए डाला क्योंकि ये prism और pyramid जो है ये बहुती easy है लेकिन फिर भी कभी-कभी छूट जाता है concept के बगर और मतलब concept ठीक से नहीं है उसके चलते कभी छूट जाता है या तो formula याद नहीं रहता है इसके चलते कभी छूट जाता है तो ये इगनूर मत कीजिए हर paper में एक question prism से एक question pyramid से लगभग fixed है दो question तो इधर ही हो गया वो तीन भी हो सकता है question तो 6 number बहुत ज्यादा है तो चली उसके चलते है मैं थोड़ा आप लोगों को ये prism और pyramid का जो basic formula है थोड़ा देख लो ठीक है तो ये है prism और pyramid का कुछ basic सा formula prism का curve surface area है perimeter into height जो हमने अभी apply किया और total surface area उसी curve surface area के साथ क्या करते है upper surface जो base जैसा होता है pentagon हो सकता है pentagon हो सकता है hexagon हो सकता है तो उसका अलग से area निकालके जोलना पड़ता है और volume होगा base area into height उसी तरह इसमें एक pyramid में अलग सा concept है slant height तो मैं pyramid वाला जो question है तो उसमें already दे चुका हूँ वो देख सकते है उसमें से पता चल जाएगा height कौन सा है slant height कौन सा है और बाकी ये formula थोड़ा जरूर याद कर लीजे ठीक है तो इसी के चलता है आसका वीडियो कदम करते तो अगले फिर ऐसा series हम चलाएंगे ऐसा question आते रहेगा important important question जो repeat होता रहता है उसी concept पे तो जरूर लाइक कीजिए share कीजिए मेरा नया YouTube channel है जरूर जरूर प्लीज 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 सबस्राइट कीजिए तो मेरे को ज्यादा motivation मिलेगा कि आप लोग मेरे को support कर रहे हो इसी के चलते thank you thank you very much